हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारा YouTube channel the garden Guru में। फ्रेंड्स, आज हम Pencil Cactus के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैं कुछ Pencil Cactus के गमले आपको दिखा रहा हूँ। इन Pencil Cactus के पौधों को फ्रेंड्स हमने एक छोटी से टहनी से आज से दो साल पहले प्रोपोगेट किया था और जो दो बड़े गमले हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बीच के जो दो बड़े गमले हैं, आज से दो साल पहले एक छोटी सी टहनी से इस प्लांट्स को हमने प्रोपोगेट किया था और आप देख सकते हैं कि इसी प्लांट्स से अभी कितनी वृद्धि हो गई है, कितना बड़ा ये प्लांट हो गया है। और अभी हम इसी प्लांट्स में से कुछ कटिंग्स को लेकर के और कटिंग्स को हम प्रोपोगेट कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि और भी कई प्लांट्स हमने बनाए हैं और इनको अभी हम प्रोपोगेट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आइए हम बात करें Pencil Cactus के बारे में। फ्रेंड्स, Pencil Cactus एक झाड़ीनुमा पौधा है जो अर्धशुष्क और उष्णकटिबंधीय जलवायु के अंदर पाया जाता है। अभी वर्तमान में फ्रेंड्स इस पौधे को ऑर्नामेंटल प्लांट्स के रूप में लोग घरों में लगाना पसंद करते हैं। फ्रेंड्स, इस पौधे का वानस्पतिक या बॉटनिकल जो नाम है वो Euphorbia Tirucalli है। और फ्रेंड्स, इस पौधे को कई और अन्य नामों से भी जाना जाता है, जैसे pencil cactus, Indian tree, pencil tree, milk bush आदि नामों से जाना जाता है। फ्रेंड्स, इसका नाम Pencil Cactus इसलिए पड़ा है क्योंकि आपको मैं दिखाता हूँ कि इसकी जो स्टीम्स होती हैं, जो इसका तना होता है या जो इसकी ब्रांचेज होती है, आप देख सकते हैं कि पेंसिल के आकार की होती है, इसलिए इसे Pencil Cactus बोला जाता है। और काफ़ी सुंदर प्लांट है, पौधा पौधा है ये। और Milk Bush इसलिए इसलिए कहा जाता है कि इसके अंदर से एक वाइट सैप नुमा एक सफ़ेद द्रव पदार्थ निकलता है और वो काफ़ी हानिकारक होता है जानवरों के लिए भी और इंसानों के लिए भी। कि ये जो पौधा है फ्रेंड्स, ये अफ्रीका और एशिया मूल का निवासी पौधा है। और फ्रेंड्स, ये Euphorbiaceae परिवार से संबंधित पौधा है। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि किस तरह से हमने एक छोटी सी टहनी से इस पौधे को प्रोपोगेट करके इतना बड़ा किया, तो हमने क्या केयर टिप्स अपनाए ताकि ये पौधा इतना बड़ा हो सका। और अगर आप भी Pencil Cactus प्लांट्स को अपने घरों में लगाना चाहते हैं तो जो टिप्स हमने अपनाए हैं वो टिप्स आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले बात करना चाहूँगा मिट्टी की, किस तरह की मिट्टी हमने इस पौधे के लिए तैयार की है और किस तरह से आ, अच्छी मिट्टी जो पौधे के लिए लाभदायक होती है। तो फ्रेंड्स, ये जो पौधा है, ये पौधा सूखी रेतीली मिट्टी को पसंद करता है। आप ऐसे समझ सकते हैं कि cactus potting mix अच्छी जल निकासी वाली मिट्टी इस पौधे के लिए काफ़ी अच्छी और आदर्श मानी गई है।
फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि किस तरह से इसे पानी देना है और बसंत और गर्मियों में इसे केवल हर दो से तीन सप्ताह में पानी दे तो इसके लिए पर्याप्त होगा। और पतझड़ और सर्दियों में इसे आप थोड़ा कम पानी दें तो इसके लिए अच्छा रहेगा। क्योंकि फ्रेंड्स, ज़्यादा पानी देने से हम सोचते हैं कि पौधा जल्दी जल्दी बढ़ेगा, ऐसा नहीं है फ्रेंड्स। ज़्यादा पानी देने से फ्रेंड्स इसकी जड़ों के अंदर रूट रॉट्स की समस्या हो जाती है, पौधे की जड़ें गलने लग जाती है और ख़राब होने लग जाती है, जिससे कुछ समय बाद में इसकी जो स्टीम्स होती है, आपको मैं बताऊँ कि जब रूट रॉट्स की समस्या आती है पौधे में तो इसकी जो टहनियाँ होती है, आप ये देखिए जो टहनियाँ होती है, ये ये जो टहनियाँ ये स्टीम्स होती है, ये मुरझा जाती है और लचीली होकर के ये नीचे की तरफ़ लटक जाती है और धीरे धीरे जो पौधा होता है वो फ्रेंड्स सूखने लग जाता है और कुछ समय बाद में पौधा पूरी तरह से ख़राब हो जाता है। तो फ्रेंड्स, पानी उतना ही दें जितनी पानी की ज़रूरत है। और अब बात करते हैं सूरज की रोशनी या सनलाइट की, कितनी सूरज की रोशनी या सनलाइट पौधे के लिए ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, ये जो पौधा है Pencil Cactus, सूरज की रोशनी को पसंद करता है। फुल सनलाइट इस पौधे के लिए अच्छी है, लेकिन किस तरह का तापमान इस पौधे के लिए ज़रूरी है, क्योंकि मिट्टी और पानी पौधे की वृद्धि के लिए मेन फैक्टर हैं और रोशनी के साथ साथ तापमान भी बहुत महत्वपूर्ण है कि किस तरह का तापमान और किस तरह की आर्द्रता इस पौधे के लिए होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, Pencil Cactus जो प्लांट है 65 से 75 डिग्री Fahrenheit के गर्म तापमान में अच्छे से पनपता है और पौधे के चारों ओर का तापमान 50 डिग्री Fahrenheit से नीचे नहीं होना चाहिए। अगर इस पौधे का जो तापमान है या जो टेम्परेचर है 50 डिग्री Fahrenheit से नीचे चला गया है तो प्लांट्स होता है उसको नुकसान हो सकता है। इसकी रूट्स होती है या इसकी स्टीम्स होते हो सकते हैं, वो डैमेज हो सकते हैं, ख़राब हो सकते हैं फ्रेंड्स। अब बात करें फ्रेंड्स की पौधे का आकार, आप यह देख रहे हैं कि जो हमारे जो पॉट में, जो गमले में जो पौधे हैं फ्रेंड्स, वो आकार में इतने ज़्यादा बड़े नहीं हैं, छोटे हैं। लेकिन फ्रेंड्स, अगर इसी पौधे को हम ज़मीन में लगाएंगे, किसी खुली जगह में लगाएंगे, तो फ्रेंड्स ये पौधा काफ़ी आकार में बड़ा हो सकता है। तो हम बात करें कि कितना बड़ा ये हो सकता है, तो 20 से 30 फीट लंबा, या आप समझ सकते हैं कि 6 से 10 फीट चौड़ा ये पौधा बढ़ सकता है, इसकी इतनी ऊंचाई हो सकती है अगर हम इसे मैदान में या इसे हम ज़मीन में लगाएं। और फ्रेंड्स 6 फीट तक ये लंबा हो सकता है फ्रेंड्स, या 1 से 3 फीट चौड़ा ये अगर आप इसे किसी गमले में लगा रहे हैं, किसी पॉट में लगा रहे हैं, इंडोर साइड में लगा रहे हैं, तो इसकी जो ऊंचाई है या इसकी जो चौड़ाई है 1 से 3 फीट तक हो सकती है और ये 6 फीट तक भी लंबा पॉट के अंदर हो सकता है। इसका जो ब्लूमिंग टाइम है या इसका जो फूल आने का समय है वो कौन सा है, तो इसमें इसका जो ब्लूमिंग टाइम है वो है बसंत और ग्रीष्म ऋतु। इस समय इसमें ब्लूमिंग होती है या इसमें छोटे-छोटे फूल आते हैं।
फ्रेंड्स, बात करें कि ये पौधा है, इसका हम किस तरह से Propagation कर सकते हैं, किस तरह से एक पौधे से हम कई पौधे बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो हर गार्डनर यही चाहता है कि वो अपने गार्डन में लगे हुए या अपने टेरेस गार्डन में लगे हुए जो पौधे हैं उन्हीं पौधों से वो नए पौधे तैयार करें। हर गार्डनर की ये ख्वाहिश होती है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमने भी एक ही छोटा जो ब्रांच थी उससे ब्रांच से हमने पहले दो पॉट तैयार करे। मैं आपको दिखा रहा हूँ फ्रेंड्स कि ये वाला जो पॉट है फ्रेंड्स, ये वाला ये वाला जो पौधा है, एक ये वाला और एक ये वाला, आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना बुशी पौधा है। ये दोनों फ्रेंड्स जो पौधे अभी आप देख रहे हैं कितने घने और बुशी हैं, आप देख सकते हैं। ये ये दोनों जो पौधे हैं ये हमने फ्रेंड्स एक ही डाली से दोनों को आज से करीबन दो साल पहले हमने इसको तैयार किया था फ्रेंड्स। और इसके बाद में फ्रेंड्स हमने इसी की डाली को तोड़ करके नए पौधे बनाए हैं। आप देख सकते हैं कि अभी वर्तमान के अंदर आप देख सकते हैं कि एक ये वाला पॉट है, इसके अंदर भी काफ़ी अच्छे सक्सेसफुली Pencil Cactus चल रहे हैं। एक ये वाला पॉट है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, इसमें भी हमारे Pencil Cactus काफ़ी अच्छे से चल रहे हैं। और अभी वर्तमान में हमने और नए पौधे तैयार करें, आप देख सकते हैं एक ये वाला ये वाला प्लांट है, एक ये वाइट पॉट में एक ये वाला है, एक ये वाला है और कुछ छोटे प्लांट भी हमने अभी तैयार करे हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कितना सुंदर ये छोटा सा प्लांट हम इसको तैयार कर रहे हैं और इसी की टहनी में से हमने इस प्लांट को तैयार किया है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं कितना अच्छा प्लांट है, छोटा सा। एक ये है और एक एक ये है फ्रेंड्स। ये दो प्लांट अभी हमने छोटे पॉट में तैयार करे हैं और अभी इसमें काफ़ी अच्छी तरीके से ये प्लांट चल गए हैं। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं Propagation की, जो हर गार्डनर के लिए एक अहम और मेन चीज़ है। तो फ्रेंड्स, किस तरह से Propagation करें? तो फ्रेंड्स, आप इसकी टहनी को काट करके कभी भी प्रोपोगेट कर सकते हैं, लेकिन बेहतर यही है कि बसंत या शुरुआती गर्मियों में इसका Propagation किया जाए तो काफ़ी अच्छा होगा। फ्रेंड्स, इसका Propagation करने के लिए आपको इसकी एक मैच्योर जो टहनी है या जो डाली है, उस मैच्योर टहनी या डाली को आपको काट के अलग करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये जो डाली है, ये वाली जो टहनी है, ये एक मैच्योर टहनी है, ये भी एक मैच्योर टहनी है, आप देख सकते हैं। और आप देख सकते हैं ये भी एक एक मैच्योर टहनी है। इस तरह की मैच्योर टहनी है, इसको आप यहाँ से कट काट लीजिए, यहाँ से कट कर लीजिए कैंची की सहायता से। और कट करने के बाद फ्रेंड्स आप इसको एकदम से ना लगाएं। जब आप इसको कट करें फ्रेंड्स तो आप दस्ताने पहनें, क्योंकि जब आप इसको काटेंगे तो इसमें से एक सैप निकलता है वाइट कलर का, जो काफ़ी हानिकारक होता है फ्रेंड्स। तो आप जब भी इसका Propagation करें तो दस्ताने पहनें और इसको यहाँ से ऐसे कट करें, मैच्योर लीफ जो टहनी है।
यहाँ से कट करने के बाद फ्रेंड्स आप इसको कुछ समय तक के लिए, करीबन एक दिन के लिए आप रहने दें। जब आप देखेंगे जब एक दिन के लिए रहने देंगे तो इस टहनी में से जो जो सैप निकलता है, जो वाइट कलर का सैप होता है, जो द्रव्य होता है वाइट कलर का दूधनुमा, वो निकलना बंद हो जाएगा। और उसके बाद में आप इसको प्रोपोगेट करें। आप किसी तरह का भी कोई छोटा पॉट है उसके अंदर आप वेल ड्रेन मिट्टी बना करके, और जैसे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए एक छोटा सा पॉट है हमने तैयार किया है, कितना सुंदर है। और आप देख सकते हैं कि इसकी जो लीव्स है, इसकी पत्तियां देखो आप, छोटी छोटी पत्तियां आपको दिख रही है, ग्रीन ग्रीन कलर की, कितनी अच्छी चल रही है। अभी ये छोटी सी कटिंग है फ्रेंड्स, ये प्रोपोगेट हो गई है और इसमें जड़ें आ गई हैं। और प्रोपोगेट और जड़ें निकलने के बाद में अभी ये जब पौधा चल गया है, अब हम इसको कुछ समय बाद में बड़े पॉट में रिपोर्ट करेंगे फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं कि एक ये एक ये वाला, एक ये है, एक ये है। इसके अलावा फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एक ये वाला भी पॉट है, हमने यहाँ पे भी इसको प्रोपोगेट किया है, एक नेचुरल लीफ ली है, देख सकते हैं। एक ये है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, ये भी एक मैच्योर लीफ है, आप देख सकते हैं यहाँ नीचे से, नीचे से आप देख सकते हैं थोड़ा ब्राउन कलर की है यहाँ से। तो हमने एक मैच्योर लीफ ली और इसी इसी प्लांट में से फ्रेंड्स हमने निकाली है। आप ये देख सकते हैं ये प्लांट है और इसी में से हमने कट करके निकाली है। कुछ लीव्स हमने इसमें से कट करी है। आप देख सकते हैं कि जो कट करने के निशान है आप देख सकते हैं यहाँ पे, देखिए, ये देखिए आप, ये मैं जो अपनी उंगली लगा रहा हूँ, यहाँ से हमने इसको कट किया है। एक एक स्टीम यहाँ से कट करिए, एक यहाँ से करिए, एक यहाँ से करिए। तो आप इस तरह से कट करके प्रोपोगेट करके आप नए पौधे तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अब हम बात करें कि किस तरह का फर्टिलाइज़र इसमें दें। तो फ्रेंड्स आप इसमें कोई भी फर्टिलाइज़र यूज़ कर सकते हैं। मैं इसमें काव डंग का ही इस्तेमाल कर रहा हूँ फ्रेंड्स, और दो महीने में एक बार मैं इसमें थोड़ा सा खाद डालता हूँ, ज़्यादा खाद की ज़रूरत इसमें नहीं है फ्रेंड्स। अब बात करें फ्रेंड्स कि इस पौधे से हमें क्या नुकसान हो सकता है, क्या हानि हो सकती है। तो फ्रेंड्स लेकिन इससे जो निकलने वाला जो सैप है, एक वाइट कलर का दूध नुमा, एक द्रव्य नुमा, इसमें से इसकी टहनी जब तोड़ते हैं या काटते हैं तो लेटेक्स सैप, एक सैप निकलता है फ्रेंड्स। वो दूध नुमा जो द्रव्य होता है वो बहुत हानिकारक है। अगर वो हमारे मुंह में चल जाए, किसी जानवर के मुंह में या पेट में चला जाए तो नुकसान हो सकता है, उल्टी हो सकती है और कई प्रकार की समस्या हो सकती है। तो फ्रेंड्स इस पौधे को आप जब भी रखें, घर में लगाएं, इसकी केयर करें, इसका Propagation करें, तो आप अपने हाथों में दस्ताने पहनें और जानवरों से और ख़ुद भी अपने परिवार के लोगों को भी इसके बारे में बताएं कि जो इससे निकलने वाला जो द्रव्यनुमा जो पदार्थ है वो हमारे लिए नुकसानदायक है। तो थोड़ी केयर और सावधानी आप रखें। फ्रेंड्स मैं आशा करता हूं कि ये छोटी सी जानकारी आपके लिए काफ़ी लाभदायक होगी। और जिस तरह से हमने आज से दो साल पहले दो टहनियों से इतने सारे पौधे तैयार करे हैं, दो बड़े पौधे तैयार करें और दो बड़े पौधों के बाद में अभी हम कई और अन्य पौधे तैयार कर रहे हैं। आप भी अपने घर के अंदर अच्छे पौधे तैयार कर सकते हैं और कैक्टस जो पौधा है उसको घर में लगा कर अपने गार्डन की खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं। Thank you friends, इस इस वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।